नमस्कार मैं उचला गरवाल आप देख रहे हैं लाइव यूपी न्यूस ट्रेटीफॉर अभिशेक बच्चन अपनी अपकमिंग फिल्प I want to talk को लेकर चर्चा में बने हुए हैं बता दे इस फिल्म में अभिशेक बच्चन के किर्दार की गहरी मोशन जर्णी दिखाये जाएगी दरहसर ये फिल्म एक ऐसी इनसान की कहानी है जिसे ये बताया गया है कि उसके पास जीने के लिए सिर्फ सौ दिन बचे हुए है ऐसे में फिल्म में मौत आत्म शिंदन और अंध की एहमियत को गहराई से दिखाया गया है अभिशेक बच्चन ने बताया कि कैसे फिल्म की कहानी ने उन्हें ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि इस तरह की बिमारी का पदा चलने पर एक व्यक्ति को कैसा फिल होता है वाल ये होता है बचा हुआ समय में कैसे बिताओ क्या मुझे छोड़ देना चाहिए क्या मुझे खतम करना चाहिए अक्टर ने ये भी बताया कि ऐसी स्थिति इंसान को ये सोचने पर मजबूर करती है कि उसके लिए सबसे जादा क्या माइने रखता है जैसे रिष्टो कर सुधार्णा, पैसो के मामले को सुलजाना या जीवन की मकसद के बारे में सोचना बता दे अब इशीक ने रात में जागते हुई है आने वाले गहरे ख़यालों के बारे में भी बात की उन्होंने बताया कि कैसे इंसान रात को अंजानी चीजों के बारे में सोचता है आक्टर ने कहा क्या मैं कल सुबा उठूंगा क्या ये मेरी आखिरी रात है मुझे अपनी आखिरी रात कैसे बितानी चाहिए उन्हें किसी के आफरी दिनों के बारे में सोचना दिल्चस्प और emotional दोनों लगा आक्टर ने कहा ये अच्छा लगता है कि आप एक ऐसी फिल्म बना रहे हैं जिसे किसी के पास जीने के लिए सिर्फ सौ दिन है लेकिन जब आप सच में इस बारे में सोच रहे हैं तो ये एक बेहदी गहरी सोच है आपको बता दिये कि सुजीत सरकार दुआरा निर्देशित I want to talk एक दिल छू लेने वाली फिल्म है जो समय के साथ जीने और रिष्टों को समझाने की गहरी कहानी को पेश करती है और ये फिल्म एक पिता और बीटी के रिष्टे पर अधारित है जो 22 नवंबर को सिनमा घरों में रिलीज होगी इस फिल्म में जॉने लीवर और एहले बामरू भी एहम भूमी का निभा रहे हैं आपको इस फिल्म की स्टोरी कैसे लगी क्या आप ये फिल्म देखने सिनमा घरों में जाएंगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और ऐसी ही वीडियोस के लिए देखते रहे हैं लाइव यूपी नियोस 24 धन्यवाद